क्या यार तुम अब तक सो ही रहे हो? क्या यार तुम स्कूल नहीं जाओगे? क्या यार तुम अंग्रेज़ी बोलना नहीं जानते हो? तो आज हम सीखने वाले हैं कि इस प्रकार के सेंटेंस इंग्लिश में कैसे बोलें। इन सभी सेंटेंसों में आता है क्या यार। तो क्या यार के लिए इस प्रकार से स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे। सबसे पहले यूज़ करेंगे what buddy, जिसका मतलब होता है क्या यार। उसके बाद एक कंप्लीट सेंटेंस लिखेंगे। तो चलते हैं एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। जैसे क्या यार तुम अब तक सो ही रहे हो, तो क्या यार की अंग्रेज़ी के लिए हम बोलेंगे what buddy. उसके बाद अब तक सो ही रहे हो, इसको हम आ, बोलेंगे यू आर स्टिल स्लीपिंग। मतलब what buddy you are still sleeping का मतलब क्या यार तुम अब तक सो ही रहे हो। एक और एग्जाम्पल, जैसे क्या यार तुम स्कूल नहीं जाओगे, तो इसे बोलेंगे what buddy will you not go to school. यहाँ पर हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं इसलिए will you not go to school आया है। तो एक और एग्जाम्पल, जैसे क्या यार तुम अंग्रेज़ी बोलना नहीं जानते हो, तो इसे कहेंगे what buddy you don't know how to speak English. What buddy you don't know how to speak English, इस प्रकार से बोलेंगे। तो आई होप आपको इस प्रकार के सेंटेंस इंग्लिश में बोलना आ गया होगा। यदि आ गया दो चार का सेंटेंस कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks for watching guys.